Hello guys, welcome back to my channel, welcome to Finance Market, welcome to another video. दोस्तों, आपको आज मैं Vodafone Idea Ltd से रिलेटेड बात करने जा रहा हूँ, तो बहुत ध्यान से सुनिएगा एक एक बातों को। और मैं अपनी स्टार्टिंग करने से पहले आपसे दो छोटी-छोटी रिक्वेस्ट करना चाहूँगा। पहली रिक्वेस्ट दोस्तों ये है कि आप पहली बार अगर इस चैनल को विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ आप इसको सब्सक्राइब करके बेल आइकन को हिट कर लीजिए। उससे ये होगा कि आने वाली हर वीडियोस की आप तक नोटिफिकेशन पहुंचेगी डायरेक्टली और आप उसे सबसे पहले देख पाएंगे। दूसरी रिक्वेस्ट ये रहेगी दोस्तों कि आप किसी दोस्त को जानते हो जिनको डीमेट और ट्रेडिंग अकाउंट ओपन कराना है, उसके लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, लिंक को क्लिक करके आप UPSTOX के अंदर बहुत कम टाइम में आप जल्दी से अकाउंट खुलवा सकते हैं बिना किसी दिक्कत के। किसी तरीके की कोई दिक्कत आती है तो मैं आपके लिए बैठा हूँ, आप मुझे कमेंट सेक्शन से अपने प्रॉब्लम्स को टाइप करके पूछ सकते हैं। तो अब हम बात करते हैं Vodafone Idea Ltd की। तो दोस्तों यहाँ पे आज के दिन बात ये करने में जा रहा हूँ कि अचानक इतनी ज़्यादा तेज़ी से गिरावट क्यों देखने को मिली। तो दोस्तों क्या इसके पीछे कोई News है? ये सारी बातें हम लोग करेंगे। सबसे पहले मैं आपसे स्टेटस आज के दिन का शेयर करना चाहूँगा। अभी दोस्तों स्टेटस दस बज के इकतालीस मिनट का हो रहा है और आपको बताना चाहूँगा कि इसकी प्रीवियस क्लोज प्राइस यानी मंडे के दिन की, कल के दिन की 12.00 थी। जी हाँ, 12। और आज ये ओपन होता है 12.35 पे। वहाँ से लो बनाता है दोस्तों 9.00 का और हाई बनाता है 12.35 का। मतलब जो आज का ओपन है वही आज का हाई है। लो है 9.00। 52 वीक लो और हाई की बात करें तो 52 वीक लो है 2.40 का और 52 वीक हाई है 13.55 का। लोअर प्राइस बैंड 9.00 का लगा था और अपर प्राइस बैंड 13.20 का लगा था आज के दिन का। मार्केट कैपिटलाइजेशन की बात करें दोस्तों 30,890.54 करोड़ है। डिविडेंड परसेंट ज़ीरो दिया है इन्होंने। Face value of this company is 10.00। Beta अगर चेक करें तो 0.99 मिलेगा। इंडस्ट्री का पीई रेशियो अगर आप चेक करेंगे आपको मिलेगा 2.14। डिविडेंड सॉरी डिलीवरी परसेंट की बात करें तो याद रखिएगा सिक्योरिटी वाइज डिलीवरी परसेंट की बात हो रही है। तो सिक्योरिटी वाइज डिलीवरी परसेंट में यहाँ पे 23.23% का डेटा है जो कि टोटल वॉल्यूम का ये है। ये आज के दिन का नहीं है, लास्ट वाले दिन का है। ट्रेंडिंग नेचर की बात करें तो यहाँ पे वेरी बुलिश है। वन वीक का रिटर्न अगर देखेंगे तो आपको मिलेगा 32.72%, वन मंथ का 133.70%, थ्री मंथ का देखेंगे तो 155.95%, सिक्स मंथ का देखेंगे 56.52% है। वन ईयर का देखें तो वन, वन फाइव यानी 15.62% है, माइनस में है।
ऑलराइट, अब मैं इसके स्टेक होल्डिंग पैटर्न की बात नहीं करूँगा, मैंने आपको ऑलरेडी कई वीडियोस में बता रखा है, हालांकि वो भी चेंज होता रहता है, मुझे बताना चाहिए, लेकिन चलिए आपको मोटा-मोटा बता देता हूँ सीधे प्रमोटर्स की होल्डिंग के बारे में। मार्च 2019 के क्वार्टर में 71.33% की स्टेक थी प्रमोटर्स के पास। मई 2019 में 71.57% हो जाती है, जो कि जून 2019 में भी वही रहती है। मार्च 2020 का क्वार्टर आते आते 72.05% की स्टेक बढ़ कर के हो जाती है। ऑलराइट, सबसे अच्छी बात यह है कि यहाँ पे गिरवी नहीं रखा गया किसी क्वार्टर में, नो प्लेजिंग, जो कि गुड सिग्नल है। ऑलराइट, और इसके अलावा दोस्तों यहाँ पे एफ I eyes की और एफ पी आईज़ की बात करें तो 13.13% की स्टेक थी मार्च 2019 में, मई 2019 में 16.63% की और जून 2019 में 15.67% की और मार्च 2020 के क्वार्टर में 8.82% की स्टेक थी। वहीं पे डी I eyes की बात करें तो 13.61% की स्टेक थी इनके मार्च 2019 में, मई 2019 में आते आते 9.88% घट के हो जाती है, फिर जून 2019 में आते आते 10.66% और फिर मार्च 2020 के क्वार्टर के आते आते twenty point four, sorry, ten point four eight percent की स्टेक हो जाती है। और यहाँ तो अब छोड़िए दोस्तों, अब हम लोग सीधे बात करते हैं इसके टेक्निकल ट्रेंड की। तो अब हम लोग टेक्निकल ट्रेंड में अगर देखें तो रेजिस्टेंस लेवल इनको बहुत ज़्यादा फेस करना पड़ेगा। 12.67 पे पहला रेजिस्टेंस है, दूसरा 13.33 पे है और, और अगर ऊपर जाता है तो 14.07 का इसको थर्ड रेजिस्टेंस फेस करना पड़ेगा। इसका pivot level thirty eleven point nine three है और सपोर्ट लेवल वन की बात करें तो 11.27 है, सपोर्ट लेवल टू 10.53 का है, सपोर्ट लेवल थ्री 9.87 का था, जो कि इन चीज़ों को क्रॉस करके ऊपर आ चुका है और ये 11.27 को इसको फेस करना पड़ेगा। अभी ये 10.88 पे, सॉरी 10.80 पे अभी करंटली ये ट्रेड हो रहा है। ओके, अब, अब हम लोग बात करते हैं कि कोई मार्केट न्यूज़ के बारे में। तो दोस्तों यहाँ देखिए, सबसे पहले मैं आपसे न्यूज़ की बात करूं उससे पहले आपको ज़रा इसकी you know market में किस तरीके का पैटर्न रहा है, ज़रा पैटर्न हम लोग देखने की कोशिश करते हैं। ओके दोस्तों, सो आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने आपके सामने एट्थ नाइन्थ ऑफ जून का ये हमने चार्ट लगाया है और अभी ये दस बज के अड़तालीस मिनट तक का अभी तक ये आपके सामने ओपन है। तो यहाँ पे सोचने वाली बात ये है कि आप देख सकते हैं ये एट्थ ऑफ जून का ये देख सकते हैं ये कंसोलिडेशन फेज़ है, समझ रहे हैं बात को। ये देख सकते हैं ये एक कंसोलिडेशन फेज़ है।
ओके, आप देख सकते हैं इधर के साइड में ये आज का डेटा है और आज के डेटा के अंदर देख सकते हैं जैसे ही आज मार्केट ओपन हुआ नाइन्थ ऑफ जून को, अचानक इसमें इतनी तेज़ी से गिरावट देखने को मिली। और इतनी तेज़ी गिरावट होने के पीछे कोई न्यूज़ नहीं है दोस्तों। मैं आपको बताना चाहूँगा इतनी तेज़ी गिरावट के पीछे कोई न्यूज़ नहीं है। आप देख सकते हैं इतनी तेज़ी गिरावट है, इसके पीछे कोई न्यूज़ नहीं है। ये एक मार्केट का करेक्शन भी हो सकता है दोस्तों। दोस्तों आपको बताना चाहूँगा कि आप सब लोगों को इसके अंदर विश्वास करना चाहिए। आप देख सकते हैं इससे पहले वाले दिन के अंदर ये कितनी एक कंसोलिडेशन फेज़ है। देखिए कभी भी आपको या किसी भी चीज़ को अगर ऊपर बढ़ना होता है ना तो उसको अलग-अलग फेजेस को फेस करना पड़ता है। तो यहाँ पे भी कुछ ऐसा ही है। इसके साथ आप ये ना समझिए कि कोई बहुत बुरी न्यूज़ आ गई है सुप्रीम कोर्ट की तरफ से या गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की तरफ से। हो सकता है ये मार्केट में करेक्शन कर रहा हो। ऑलराइट, तो इस करेक्शन को करेक्शन की तरह देखिए। आप इससे डर करके बेयरिश ना होइए। Don't get away from this, be careful और be patience, be patience and have patience. आप पेशेंस रखें और हिम्मत रखें। ये एक करेक्शन फेज़ है। आप देख सकते हैं यहाँ पे मार्केट रिकवर भी करने की कोशिश किया है। यहाँ पे इतनी तेज़ी गिरावट देखने को मिली, दैट्स ओके. लेकिन यहाँ पे आप देख सकते हैं एक मार्केट के अंदर बहुत बड़ा एक करेक्शन भी देखने को मिला। 9.00 का लो हिट करने के बाद और अभी ये 10.80 पे स्ट्रगल कर रहा है। तो आप यहाँ से देख सकते हैं एक बहुत बड़ा करेक्शन है और आने वाले अभी पूरा टाइम बचा है, अभी दस बज के इक्यावन मिनट हो रहा है, अभी पूरा टाइम बचा है आपके पास। पूरे टाइम में हो सकता है कि अपने आज के इंट्राडे हाई को भी क्रॉस कर जाए। समझ रहे हैं बात को? आज के इंट्राडे की हाई की बात करें तो दोस्तों आज कोई हाई तो नहीं बनाया है, लेकिन इसका जो अपर सर्किट है आज के दिन का लगा है 13.20 का, उसको क्रॉस कर सकता है। अभी पूरा टाइम बचा है और अभी यहाँ पे टोटल आपको नंबर ऑफ बाइंग क्वांटिटी की बात करें तो seven crore fifty five lakh sixty eighty three thousand something है, जबकि वहीं पे टोटल सेल क्वांटिटीज़ की बात करें तो twelve point twelve crore eleven lakh something something. Percentage में आप इसको देखें तो thirty eight point four six percent buyers हैं और sixty one point five zero percent sellers हैं। तो देख सकते हैं मार्केट के अंदर करेक्शन हो रहा है, करेक्ट कर रहा है अपने आप को। तो एक बहुत बड़ा करेक्शन है। इस करेक्शन को देख करके घबराइए नहीं, हिम्मत रखिए। यही आपको you know मजबूत रहना चाहिए इन्हीं जगहों पे, क्योंकि यहीं से आपकी मेंटल एबिलिटी को टेस्ट किया जाता है। So this is all about today, this is all about the video. आप इस चीज़ के फ़िक्र में ना रहिए कि कोई बहुत बड़ी न्यूज़ है। आप अपना दिल को छोटा ना करिए, हिम्मत रखिए, धैर्य रखिए। अगर कोई चीज़ ऊपर चढ़ रही है तो कंसोलिडेशन फेज़ में आएगी, कंसोलिडेशन से फिर थोड़ा नीचे गिरेगी, नीचे गिर के थोड़ा करेक्ट करेगी, फिर अपने आप को बैलेंस करेगी, फिर चढ़ना शुरू करेगी।
तो कुछ सिचुएशन मुझे ऐसी ही नज़र आ रही है यहाँ पे। बाकी मैं कोई एक्सपर्ट नहीं हूँ, हो सकता है मैं भी रॉन्ग हो जाऊँ, क्योंकि मार्केट को कोई नहीं जानता, no one knows market one hundred percent. Alright, so this is all about today. I would like to terminate right here. If you like this, and please give a thumbs up. See you next time. Goodbye.